मुझे सुना जा सकता है। इतने गर्म संदर्भ के लिए धन्यवाद, लेकिन आप आठ भाषाओं में गलत थे। अभी तक सिर्फ पाँच पर। इस जीवन में नौ भाषाओं में बात करने का लक्ष्य है, लेकिन मैं इसलिए इसे करूँगा क्योंकि मुझे भाषाओं का अध्ययन करने की प्रक्रिया और उन पर बोलने की प्रक्रिया बहुत पसंद है, इसलिए मैं यह करना चाहता हूँ। सभी अन्य इसे अपनी पसंद के अनुसार कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि रोबोट आज ही इस कार्य को बहुत आराम से कर रहे हैं। मैं हमारे व्यापार के बारे में और उसके बारे में कुछ शब्द कहूँगा और जो आज हमें एक्सियम अलाइव के साथ जोड़ता है। इस प्रकार spacad एक विज्ञापन अभिनव व्यापार, एक अंतर्राष्ट्रीय होल्डिंग है। हम विज्ञापन और सूचना पहुँच के क्षेत्र में नवीनतम तकनीकों से जुड़े हैं और जब हम येवगेन के साथ मिले तो मुझे भी इस मुलाकात से यह अविस्मरणीय प्रभाव हुआ और मैंने ऑक्सियोमा कंपनी में और गहराई से जाँच की तो मुझे यह बहुत पसंद आया कि कैसे इस शानदार उत्पाद के चारों ओर व्यापार सिस्टमात्मक और संरचनात्मक ढंग से बनाया गया है। यदि एक शानदार उत्पाद है तो इसे लोगों के बीच ले जाना चाहिए, इसे विकसित करना चाहिए, इसे प्रचारित करना चाहिए। हम इसे विज्ञापित करेंगे आज के मार्केटिंग के तीन महत्वपूर्ण स्तंभों का उपयोग करके। मैं हर एक के बारे में विस्तार से बताऊँगा। metaverse के बारे में। चलो मैं कुछ नंबर बांटता हूँ। आज ब्रह्मांडों में कुछ जानकारी सुनाई दी। वहाँ मौजूद न होने वाले लोगों को समझने में अस्पष्टता हो सकती है कि हम इस तकनीक में जकड़ गए हैं। देखें, आज दुनिया में मेटावर्सल का उपयोग पहले से अधिक 500 मिलियन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, जो पहले से अधिक है। 500 मिलियन लोग। धरती पर हम सबकी कुल संख्या 8 अरब है। 500 मिलियन लोग अब और पहले से ही metaverse का उपयोग कर रहे हैं, इससे पाँच गुना अधिक। यह इस बात की गवाही देता है कि यह भविष्य का कोई ट्रेंड नहीं है, बल्कि यह हमारी वास्तविकता है। metaverse, ये नई पीढ़ी के सोशल नेटवर्क हैं। हम सभी आपको आज के मौजूदा नेटवर्क, प्रतिबंधित और अनिष्क्रिय नेटवर्क की प्रस्तुति करते हैं और वे कभी-कभी आश्चर्यजनक होते हैं, लेकिन समतल होते हैं। मेटा वर्तमान, यह त्रिमात्रिकता है, ये वास्तविक जीवन को इस वर्चुअल में अधिक लाने की संभावना है। उचित रूप से वे बहुत प्रसिद्ध हैं। मेटावर्ल्ड का उपयोग करने के लिए आपके पास एक शक्तिशाली कंप्यूटर या फोन होना चाहिए जो तकनीकी संभावना प्रदान कर सकता है। और आज भविष्य में कंपनी एप्पल ने पहले से ही इस ट्रेंड को बढ़ावा दिया है। ये महत्वपूर्ण है। इस प्रकार इस वृत्तिमान वास्तविकता के इन चश्मों में जो लोग शक्तिशाली उपकरण खरीदते हैं, जो लोग एप्पल चश्मे खरीदते हैं, वे धनवान लोग हैं, उन्हें धनवान माना जाता है। आज मेटावर्ल्ड में 500 मिलियन सुरक्षित, सोचने वाले, प्रगतिशील और महत्वाकांक्षी लोग हैं, जो अर्थात बहुत महत्वपूर्ण हैं। यदि हम व्यापार के विकास, किसी भी उत्पाद के प्रचार और प्रसार की बात कर रहे हैं, तो यह सामान्य रूप से सोने की जनता है। इसीलिए हम metaverse के लिए अपने व्यापार में जाने का निर्णय लिया है और मुझे गर्व है कि एक्सियम लाइफ हमारे साथ मेल खाता है। इसलिए हम साथ में पहले एक शहर और फिर पूरे देश का निर्माण करेंगे। हम एक ही मेटावर्ग में नहीं, कई मेटावर्गों में पहले से ही शुरू कर चुके हैं। देश के दूतावास होने पर विभिन्न स्थानों में दूतावास होता है। इसलिए हम वहाँ सभी संभावित सिनेमाघरों, क्लबों, मनोरंजन, प्रशिक्षण, संगीत, संगीत के साथ एक पूर्ण देश बना रहे हैं ताकि हम सभी इससे लाभ उठा सकें।
यह नेटवर्कर्स के लिए नीला सागर है, क्योंकि जब आप मेटावर्स के पास आते हैं तो आप वहाँ उन लोगों से मिलेंगे जो सब कुछ जानने में रुचि रखते हैं और उसके अनुरूप आप उन्हें अपने व्यापार के बारे में बताते हैं, उन्हें अपने संरचना में आमंत्रित करते हैं। यहाँ बहुत आसान है क्योंकि प्रतिस्पर्धा अभी भी कम है। इस प्रकार आज विश्व की महान कंपनियों ने अपने आप को एक मेटावर्स के रूप में देखना शुरू किया है। एप्पल, रूस में प्रतिषेधित फेसबुक और इत्यादि और इत्यादि इस क्षेत्र में अपने उत्पाद बनाने के लिए व्यवस्था करते हैं। आज के बजट में बहुत से अरबों डॉलर का धारा प्रवाह होगा, जिससे इसका अर्थ है कि धन की बहुत अच्छी तरह से व्यय होगा। इसलिए हम इस ट्रेंड में खुद शामिल हो सकते हैं या फिर हम इसे मौजूद नहीं होने का दिखावा कर सकते हैं। लेकिन ऐसा काम इतनी देर तक नहीं किया जा सकता है, इसलिए उचित होगा हम आगे बढ़ें। चलो बहुत सक्रियता के साथ मेटावर्स के विकास में आगे बढ़ें। पहला कदम, जब आप मेटावर्ल्ड में प्रवेश करते हैं तो वहाँ प्रतिष्ठित होना चाहिए। आप एक निश्चित अवतार बनते हैं, आप एक निश्चित नायक बनते हैं। यह नायक आपके वास्तविक रूप में बहुत ही समान हो सकता है, ठीक पूर्ण जैसे आप हैं, या फिर पूरी तरह से अलग हो सकता है। यदि आप चाहें तो अपने बाहरी रूप को सुधार सकते हैं, या फिर यदि आप इस दृष्टिकोण में गर्व करते हैं तो किसी भाग को उभार सकते हैं। इस प्रकार जब आप मेटावर्ग में पहुँचते हैं तो आप वहाँ अवतार बन जाते हैं। ऐसा ही जीवन है। अवतार केवल मेटावर्स के रूप में बनाया जा सकता है या मेटावर्स और social media में सभी में मौजूद हो सकता है। आज कृत्रिम बुद्धिमत्ता विज्ञान, संगीत, चित्रकला, व्यापार और हर जगह तेजी से विकसित हो रही है और उन्नति कर रही है। प्रगतिशील लोग अपने अवतार को अपनी दुनिया की तस्वीर बढ़ाते हैं। वे अपनी बाहरी और आंतरिक पहचान को सुसज्जित करते हैं और दिमाग के साथ उसे मेल करते हैं। हमारे पास एक अद्वितीय तकनीक है जो हमें आपके जैसे या आप जो कहेंगे सांता क्लॉज के जैसे अवतार बनाने की अनुमति देती है। इस प्रकार आपके मस्तिष्क से आपकी समझ, आपकी ज्ञान, आपका जीवन अनुभव जितना हमें आपकी अनुमति देंगे तदनुसार उतारें और इसे अवतार के मस्तिष्क में लौट करें। ये वाक्य आपके डिजिटल डुप्लीकेट के बारे में बताता है जो आपकी पहचान डिजिटल दुनिया में है, आप ही वह डुप्लीकेट हैं। यह डिजिटल डुप्लीकेट आपके लिए कई समस्याओं का समाधान कर सकता है और हमेशा समाधान करेगा। और आज सबसे प्रगतिशील सोच वाले लोग स्वाभाविक रूप से इसका सफलतापूर्वक इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि डिजिटल डुप्लीकेट वह मनुष्य के विपरीत कभी नहीं सोता है, वह कभी थकता नहीं है, उसे कभी अतिरिक्त सजावट नहीं करनी पड़ती। वह जैसा है वैसा ही है और उसके अनुरूप वह आपके उत्पाद को 24/7 प्रमोट कर सकता है, वह उसके बारे में विभिन्न लोगों को विभिन्न भाषाओं में बता सकता है। इसका मतलब है कि आप सोचिए आप कितने शक्तिशाली हो जाते हैं अगर आप अचानक एक रात में सोने, खाने और जीव वैज्ञानिक आवश्यकताओं को पूरा करते हुए आप इस समय अचानक दुनिया की सभी भाषाओं में बोलते हैं, पूरी शांति के साथ, किसी ग्राहक या व्यक्ति के साथ। शब्दों के सीधे अर्थ में यह व्यापार को प्रमोट करने या पैसिव निवेशी आय प्राप्त करने की संभावना है। मैं आज इसके बारे में बात करूँगा। जब आप सोते हैं तो यह आपका डिजिटल डुप्लीकेट आपके व्यापार को प्रचार करके या अन्य विज्ञापकों के व्यापार को प्रचार करके आपके लिए पैसे कमा सकता है, और आप सोते हैं तो वह आपके लिए पैसे कमाता है।
जीवन सिर्फ स्वर्गीय चीज है। अंत में हमें सब कुछ सौंपने का मौका मिलता है। रोबोट कड़ी मेहनत कर रहे हैं, खुश इंसान। 40 साल पुरानी सोवियत फिल्म आज हकीकत बन गई है, जैसे कि रोबोट सपनों को साकार कर रहे हैं। हमारे पास समय और ऊर्जा खाली हो रही है। हम आत्मा के करीबी लोगों के साथ बातचीत कर सकते हैं, अपने करीबी लोगों के साथ बातचीत कर सकते हैं, अनुरूप ऑफलाइन समय को उपयोग कर सकते हैं, अन्य कामों को हम पहले से ही रोबोट को सौंप सकते हैं। यह हकीकत है। पसंद है, नापसंद है, मैं ऐसी चीज़ों के बारे में सपने नहीं देखता। आज हम जो सामने आए हैं उसी पर काम कर रहे हैं। इस रूप में हमारे पास धरती पर हो रही वास्तविक प्रक्रियाएँ हैं जो इस प्रवृत्ति को और बढ़ाने में मदद करेंगी। और महान पुनरारंभ श्वाबा की किताब जो नहीं पढ़ी और समझती है कि तीसवीं साल तक क्या होगा, कृपया पढ़ें। दुख की बात है, हमें नई महामारी की प्रतीक्षा है, हमें नए लॉकडाउन और युद्ध की भी प्रतीक्षा है। सभी कुछ इस दुनिया के महान लोगों द्वारा बीसवें साल से पहले से ही निर्धारित है। इस पुस्तक में पूरी तरह से लिखा हुआ है कि वे क्या करते हैं। इसका अर्थ है कि जब हमें नए लॉकडाउन की घोषणा होगी तो अधिक संख्या में लोग इंटरनेट पर जाएँगे, अधिक संख्या में लोग संवाद करेंगे और वहाँ व्यापार को विकसित करेंगे। प्रतिस्पर्धा बढ़ रही है। मानव संसाधनों पर प्रतिस्पर्धा जीतना काफी असंभव और मुश्किल हो रही है। इस प्रकार मैं आज एक वाक्य कहने का साहस करता हूँ जो इस साल के अंत तक भविष्यवाणीकारी होगा और सच्चित हो जाएगा। जिनके पास अवतार नहीं है वे मौजूद नहीं होते हैं। यदि आप इंटरनेट पर कहीं भी प्रस्तुत नहीं होते हैं तो आप बहुतांक के लिए मौजूद नहीं होते हैं। ठीक है, समझा। आप जीव वैज्ञानिक इंसान हैं, आप परिवार या दोस्तों के साथ संवाद कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इंटरनेट पर नहीं हैं तो दुनिया आपके बारे में नहीं जानती है। कल अवतार के साथ वही कहानी। यदि आपके पास अवतार नहीं है तो आपके लिए बड़े विश्व में कुछ नहीं है। प्रतियोगियों के पास निश्चित रूप से अवतार होंगे, क्योंकि हम उन्हें बनाते हैं और सक्रियता से बेचते हैं। हमारे पास गूगल जैसी एक विशाल कंपनी काम कर रही है। अब हम इसके बारे में अधिक चर्चा करेंगे। इसके अनुरूप यह एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। डिजिटल अवतार बनाना, अपने डिजिटल डोपलगंगर का निर्माण करना, यह अवसर है अपनी असलियत को डिजिटल दुनिया में दावेदार बनाने का अवसर। यदि आप अपना अवतार नहीं बनाएँगे तो आपके प्रतियोगी, दुश्मन और अन्य लोग आपके जैसे अवतार बना सकते हैं। और आपके नाम से कहानी सुनाना और बेचना, वे सब कुछ प्रमोट करेंगे जो वे आवश्यक समझेंगे, जब तक यह क्षेत्र कानूनी रूप से नियंत्रित नहीं होता। बेशक मानकीकरण वहां भी आएगा, लेकिन जब आपके पास आप होते हैं, असली और नकल आती है, तो आप बाद में कह सकते हैं, ये मैं नहीं हूं, उस अवतार को हटा दें, वह नकली है। अगर आप असली हैं तो आप खुद को नहीं बना सकते हैं, आपका अस्तित्व नहीं होता है, तो यह नकली असली होने का अधिकार रखती है। और उसके बाद जिसके नाम से कोई भी कार्य करता है उसे धोना करने में बहुत अधिक कठिनाई होगी। जो इसे समझते हैं वे स्वभावतः इस प्रक्रिया के सबसे आगे हैं, ताकि पहले अपने जीवन को तेज करें, सेट करें, आसान करें और दूसरे इन आगामी जोखिमों से खुद को सुरक्षित करें। यह बहुत महत्वपूर्ण है।
और जब हम आज के प्रोडक्ट प्रचार के बारे में बात करते हैं, तो हम इस बात के बारे में बात कर रहे हैं कि हमें एक्सियम अलाइव के प्रोडक्ट्स बहुत रुचिकर हैं और मुझे आशा है कि एक्सियम अलाइव के दर्शकों को हमारे प्रोडक्ट्स रुचिकर लगेंगे। इस समय हम बहुत बड़ी ट्रैफ़िक प्रबंधन प्रक्रिया, मानव ध्यान प्रबंधन के बारे में बात कर रहे हैं।
आज किसी उत्पाद को प्रमोट करना चाहते हैं तो आपको तीन चीजें चाहिए: खुद का उत्पाद।
उसके बारे में अन्य तरीकों से बात की जा सकती है, जैसे यूट्यूब पर डिजिटल अवतार के संदर्भ में या विभिन्न रूपों में बात करना संभव है। सूचना को पहुँचाने का तरीका। और तीसरी महत्वपूर्ण बात, इस जानकारी को किसे पहुंचाना है? लोग, लोग। आपके बारे में जानने वाले लोग कहाँ से आते हैं? पंद्रहवीं सदी का नेटवर्क मार्केटिंग हेलो, लूस, नमस्ते, खरीदो अब काम नहीं करता। वह काम करता है, लेकिन वह बहुत कमज़ोर है क्योंकि आपके प्रतियोगी इस समय हेलो लूसी के बजाय सबसे नवीनतम तकनीक का उपयोग करेंगे। और इस समय में मुख्य प्रश्न ये होता है कि कितने लोग बोल सकते हैं, कितना बड़ा बोल सकते हैं, कैसे बोल सकते हैं ताकि आपको ठीक से सुना जाए। वर्तमान में मुझे YouTube पर लगभग छह सात पंद्रह लोग सुन रहे हैं, लेकिन यह संख्या वास्तविक समय में शब्दांश के रूप में लगभग सौ गुना की जा सकती है। यदि आप सबसे बड़े खोज इंजन का उपयोग करना शुरू करेंगे तो एक में से एक गूगल। गूगल आज गूगल ग्रांट्स कार्यक्रम के माध्यम से किसी भी जानकारी, किसी भी विचार को प्रचारित करने की सुविधा प्रदान करता है। यह कार्यक्रम गूगल द्वारा प्रदान किया जाता है। मासिक रूप से गूगल, यदि आप चाहें तो, आपको पूरी तरह से मुफ़्त में गूगल पर प्रचार सेवाएँ देता है, जिसकी कीमत दस हज़ार डॉलर है। अर्थात गूगल हर महीने आपको दस हज़ार डॉलर देता है, लेकिन पैसे के रूप में नहीं, वरन विज्ञापन सेवाओं के रूप में। आप ट्रैफ़िक को अपने ऊपर सेट कर सकते हैं और हम इसे कैसे करना है इसका साझा करेंगे। यह आसान और तेज है। और जो लोग गूगल में जाते हैं वे आपके पास स्वचालित रूप से आएँगे। आपको बस इस इनपुट स्ट्रीम को प्रोसेस करना है। इसे मानवीय आवाज़ जोड़ों पर कैसे संसाधित करें? जितना आपकी जगह होगी उतना ही चलेगा। या तो इसे अवतार को दें, गूगल लोगों को भेजता है, अवतार उन्हें प्रोसेस करता है और मैं अपने जीवन का आनंद लेता हूँ। यह किसी भविष्य की कोई आदर्श तस्वीर नहीं है, ये वही है जो हम अभी लागू कर रहे हैं। इसलिए हमारी company space X, Axiom Alive company के सभी साझेदारों को हम इन तकनीकों का उपयोग करने की सुविधा प्रदान करती हैं। इसलिए हम इन तकनीकों का उपयोग करते हैं। ट्रैफ़िक आकर्षण की तकनीक, सूचना पहुँचाने की तकनीक और आपकी इच्छित दुनिया के निर्माण की तकनीक को समझने के लिए उपयोग करें। metaverse पर लौटकर, यहाँ आपने खुद को बनाया है, यहाँ आप अवतार हैं, metaverse में प्रवेश किया है। आपके पास एक स्मार्ट अवतार हो सकता है जो आपके नाम से बात कर सकता है, कुछ कह सकता है और कुछ कर सकता है। इसके बाद जब यह अवतार मेटावर्ल्ड में होता है तो ये कहीं होना चाहिए और इसे ध्यान में रखना चाहिए। इसलिए स्थानों का निर्माण, कार्यक्रमों का आयोजन, इन सभी ट्रेंड्स को आज मेटावर्ल्ड में बहुत गतिशीलता से विकसित किया जा रहा है। हम इस प्रक्रिया के सामरिक पर हैं। हमने पहले ही बहुत सारी कठिनाइयों और गलतियों का सामना किया है, इसलिए अब हम जानते हैं कि कैसे इससे बचा जाए और हम इस जानकारी को हमारे सभी साझेदारों के साथ साझा करने के लिए तैयार हैं।
अपने छोटे शहर या गाँव में अपना व्यापार विकसित करना ग्लोबल रूप से काफ़ी रोचक और महत्वपूर्ण है। और अगर आप बंगाली नहीं बोलते हैं और इसलिए आपको लगता है कि आप कभी बांग्लादेश के साथीदारों को कुछ बेच नहीं सकते हैं, तो आप आज ही इसे कर सकते हैं। इस रविवार को बिल्कुल शांति से आप इसे कर सकते हैं। हमारे पास कौन से प्रश्न होंगे, हम उन्हें आपके साथ चर्चा करेंगे, हम चरणबद्ध निर्देशों को साझा करेंगे, एक, दो, तीन, चार करना होगा, ताकि जो ओल्गा ने कहा है वह आपकी वास्तविकता का हिस्सा बन जाए और आपके पास ज़्यादा समय रहे जीने के लिए, जीवन का आनंद लेने के लिए, अपने शौकों और प्यारे लोगों को समर्पित करने के लिए।